टोक्यो से उम्मीद। टोक्यो में आज शुरू हो रहे हैं ओलंपिक और पैरालंपिक खेल। सिर्फ इस मायने में अलग नहीं है कि महामारी के कारण इससे एक साल का विलंब हुआ है, बल्कि इस मायने में भी ऐतिहासिक है कि इस बार स्टेडियम में दर्शक नहीं होंगे। जी हाँ, इस बार स्टेडियम में आपको कोई दर्शक नहीं देखने को मिलेंगे। उद्घाटन समारोह को ही देखें तो अड़सठ हजार दर्शकों के बैठने की क्षमता वाले स्टेडियम में सिर्फ एक हजार मेहमान को ही इजाज़त दी गई है। यही नहीं, खेल गांव में आए दुनिया भर के खिलाड़ियों और अधिकारियों को कड़े कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करना होगा, जिसमें नियमित जांच तो शामिल ही है, वे जीपीएस निगरानी के दायरे में भी रहेंगे। यह एहतियात इसलिए जरूरी है क्योंकि खेलों के शुरू होने से पहले ही कुछ मेहमान खिलाड़ी संक्रमित पाए गए हैं। इसके बावजूद यह आयोजन इस लिहाज से बेहद सुखद और महत्वपूर्ण है कि महामारी की शुरुआत के करीब डेढ़ साल बाद यह पहला ऐसा आयोजन है जिसमें दुनिया भर के देशों से आए हजारों खिलाड़ी एक साथ जुट रहे हैं और यही विश्व बंधुत्व से जुड़ा अपने आप में एक बड़ा संदेश है। जहां तक भारत की बात है तो इस बार उसने वहां अपना अब तक का सबसे बड़ा दल भेजा है। वास्तव में आबादी के लिहाज से ओलंपिक खेलों के पदक के मामले में भारत की स्थिति कोई अच्छी नहीं है। उसे 2012 के लंदन ओलंपिक में भी सर्वाधिक छह पदक मिले थे, यानी वह अब तक दहाई के आंकड़े को भी नहीं छू सका। दो हज़ार सोलह के रियो ओलंपिक में भी वो दो पदक ही जीत सका था। बैडमिंटन में पीवी सिंधु को मिला रजत पदक और साक्षी मलिक को कुश्ती में मिला कांस्य पदक। वैसे विशेषज्ञ भी मान रहे हैं कि भारत इस बार निशानेबाजी, कुश्ती, मुक्केबाजी, तीरंदाजी, बैडमिंटन और टेनिस में अच्छा प्रदर्शन कर सकता है। विश्व कप तीरंदाजी में हाल ही में दीपिका कुमारी ने शानदार प्रदर्शन किया है। वहीं मैरी कॉम, पीवी सिंधु, बजरंग पुनिया और विनेश फोगाट जैसे दिग्गज अपनी स्पर्धाओं में आखिरी क्षणों तक उलटफेर करने का मादा रखते हैं। इस बार भारत दल की खास बात यह है कि इसमें बेहद मुश्किल हालत से निकलकर सामने आई धाविका रेवती वीरमणि, जिनके मां ने चुनौती के बीच जिनकी परवरिश की, और जिम्नास्ट प्रणीति नायक, जिनके पिता बस ड्राइवर रहे हैं, जैसी प्रतिभावान खिलाड़ी शामिल हैं। उम्मीद करना चाहिए कि ये खिलाड़ी भारत को टोक्यो में निराश नहीं करेंगे। मैं संगम कुमार आपसे विदा लेता हूँ। तब तक के लिए धन्यवाद।